मैं पहले सोच रहा था कुछ कपड़े वपड़े धो रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। What are you doing? <laughs> आप लोगों को दिख रहा होगा वो छोटा सा गांव है। ये देखो सीमेंटेड पगडंडिया बनी है ताकि पानी बाहर जाने का सवाल ही नहीं है। निहाओ, ये देखो भाई यहाँ पे ये लेडीज वगैरह यहाँ पे खेती वगैरह कर रही है। ये इधर भी कुछ लोग है ना, इनमें गाड़ रहे हैं यार, ये पानी को रोक रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं। Good evening guys, welcome back to our YouTube channel the INDO TREKKER. और अभी मैं हूँ china के सदर्न पार्ट में एक जगह है मियाओ विलेज। मियाओ विलेज केली के पास में ही है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी कि भाई china की विलेज लाइफ दिखाओ, विलेज लाइफ दिखाओ, विलेज लाइफ दिखाओ। तो आज हम लोग जा रहे हैं आपको यहाँ की विलेज लाइफ दिखाने। अभी हम हैं मियाँ विलेज में और यहाँ से थोड़ा सा आगे जाएंगे, विलेज लाइफ वगैरह दिखाएंगे। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। यह है मियाँ विलेज। मियाँ विलेज है जो पूरा का पूरा पहाड़ियों में बसा हुआ है। पहले हम लोग आपको ये विलेज दिखाते हुए चलेंगे, फिर आप लोगों को लेके चलेंगे यहाँ के खेतों में। और यहाँ पे जो गांव में विलेज होते हैं ना, वो कुछ ऐसे होते हैं। देखो सारे के सारे घर आपको लकड़ी के बने हुए मिलेंगे, जिसमें से दो तीन चार फ्लोर होते हैं। इस वाले घर में ना जो चार फ्लोर है, वो सामने वाला घर है उसमें भी तीन फ्लोर है। तो हम लोग ये सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ जा रहे हैं इस गांव की। तो चलते हैं इस गांव में थोड़ा आगे और देखते हैं क्या क्या है गांव में घूमने लायक। वो दो मोहतरमा ही आ रही है, सांस भर गई सबकी। पूरा का पूरा गांव पहाड़ों में बसा हुआ है, लेकिन जो खेत वगैरह है ना वो उधर नीचे है, अभी लेके चलूँगा। ये सीधा ये जो आपको रेलिंग दिख रही है, ये इस गांव के चारों तरफ घूम रही है और उधर जाएगी आगे खेतों में। ये देखो यहाँ पे कुछ लोग हैं जो खेतों में काम कर करके आ रहे हैं। ये है यहाँ का गांव का, थोड़ा सा दिखा देता हूँ। देखो कितना पुराना गांव लग रहा है ना, ये बहुत ही यूनिक, बहुत ही ओल्ड गांव लग रहा है। अभी हम लोग यहाँ से थोड़ा सा गांव वगैरह देखते हैं और फिर आप लोगों को लेके चलेंगे खेतों में थोड़ा सा आगे। बहुत ज़बरदस्त गाँव है, यहाँ की वाइब्स है ना, क्या ही बताऊँ कैसी वाइब्स है। जो china के रूरल एरियाज है ना, उनको एक्सप्लोर करने में जो मज़ा आ रहा है ना, क्या ही बताऊँ। लेकिन आप लोगों में से भी हर वीडियो के कमेंट में ज़्यादातर कमेंट यही होता था कि भाई रूरल लाइफ कब दिखा रहे हो। मैंने बोला भाई सारी चीज़ें ना थोड़ा सा एक सीक्वेंस में होगी, तो रूरल लाइफ भी दिखाएंगे, गांव भी दिखाएंगे। तो आज वो दिन है, हम लोग यहाँ की रूरल लाइफ को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। ये देखो यहाँ पे, अरे बतख है क्या? डक डक डक, अरे खाएगा क्या? डक खाएगा। यहाँ के लोग डक खाते हैं बहुत ज़्यादा। वैसे आप लोगों को बता दूं चिकन वगैरह कम खाते। देखो वो लेडीज़ है ना, इनका घर है, ये बतख का घर है। डक ही है या कुछ और है यार, मैं सही तो बोल रहा हूँ ना, ये डक ही है ना। आप लोग कमेंट में बताना ये डक ही या कुछ और है। देखो एक घर से एक घर के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा, तीसरे के ऊपर चौथा, चौथे के ऊपर पांचवा, ऐसे पूरा का पूरा ये गांव ना पहाड़ियों में बसा हुआ है। मज़ा आ गया पहाड़ियों में। वहाँ पे एक गांव ख़त्म हो जाता है, वो आप लोगों को दिख रहा होगा सामने। देखो थोड़ा सा जूम करता हूँ, वहाँ पे वो गांव है जो हो जाता है ख़त्म, वहाँ पे गांव का हो जाता है एंडिंग। और इसी रास्ते हम लोग आगे चलेंगे और आगे चल के यहाँ के खेत वगैरह मिलेंगे हमें। हम लोग पहले पहाड़ी पे गए थे, फिर हमने सोचा कि यार डायरेक्ट खेत वगैरह में नहीं चलेंगे, हम लोग पहले ये गांव को घूमेंगे फिरेंगे, थोड़ा सा थोड़ा सा राउंड काटेंगे, थोड़ा सा आप लोगों को दिखाएंगे, फिर हम लोग खेत वगैरह की तरफ जाएंगे। यहाँ पे धान वगैरह की खेती हो रही थी। ये है जो म्याओ विलेज है ना, वो पूरा का पूरा ये है।
अभी हम लोग जा रहे हैं इस विलेज से थोड़ा सा बाहर। ये जो मियाँ विलेज है इसमें एक हज़ार के लगभग घर है पूरे विलेज में, मतलब बहुत लंबा चौड़ा विलेज है। तो और यहाँ पे पॉपुलेशन लगभग छः हज़ार के लगभग आसपास जो भी विलेज है ना उस उन सब की छः हज़ार पॉपुलेशन है। यहाँ पे देखो ये आप लोगों को घर वगैरह दिख रहे हैं, गांव में अच्छी खासी रोड बना रखी है इन लोगों ने। और इधर है ना पूरे के पूरे खेत है, वो विलेज दिख रहा होगा आप लोगों को। तो अभी हम लोग चलते हैं, यूँ एक राउंड काट के आएंगे इस विलेज से, यूँ सड़क होते हुए जाते हुए हम लोग वो खेत वगैरह आप लोगों को दिखाएंगे वहाँ पे जाके। उधर है ना शायद गेहूं वगैरह की खेती हो रही है, जो खेत है ना उनके बीच में से एक नदी जा रही है। हमारा टारगेट है वहाँ पे आप लोगों को वो नदी के ऊपर से एक पुल जाता हुआ दिख रहा होगा, वो देखो पुल, उधर से हम लोग फिर वो गांव में एंटर कर जाएंगे। एक चीज़ तो देखिए मैंने china में, आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा मेरे वीडियोज़ में, चाहे वो एक्सट्रीम रूरल हो चाहे वो सिटी हो, रोड आपको बहुत ही अच्छे मिलेंगे। यहाँ पे रूरल एरियाज में भी ना बहुत अच्छे अच्छे रोड है, काफ़ी ज़बरदस्त। अब आप लोग यही रोड देख लो, ये गांव है, ये गांव के देखो घर वगैरह लकड़ी के घर बने, लेकिन यहाँ पे भी रोड तो एक नंबर बना रखी है इन लोगों ने। और इस गांव तक पहुँचने के लिए भी ना रोड अच्छी खासी थी, ऐसा नहीं था कि किसी भी गांव तक आप लोगों को जाने के लिए रोड अच्छी खासी मिलेगी। हाँ ये है कि वो कई कई गाँव ना थोड़े बहुत पहाड़ों में है, जैसे ये भी गाँव पहाड़ों में ही बसा हुआ है, तो हो सकता है जहाँ पे रोड वगैरह नहीं हो। ये कोई घर है, इसका अभी कंस्ट्रक्शन चालू है, हम लोगों को चलना है आगे। ये देखो मुझे पहली बार ना ईंट देखने को मिली यहाँ के किसी भी घर में, ये देखो वो ईंट वगैरह देखने को मिलेगी। बाकी सारे के सारे ना लकड़ी से बने हुए घर देखे मैंने अब तक यहाँ पे। यहाँ पे लोकल ट्रांसपोर्टेशन के लिए ऐसी गाड़ियाँ यूज़ करते हैं ये लोग। ये बंदा है जो शायद यहाँ पे पता नहीं काम कर रहा है या कुछ और कर रहा है। ये है धान की खेती, वो सामने एक गांव बसा हुआ है, आप लोगों को दिख रहा होगा, वो छोटा सा गांव है। उधर से फिर पता नहीं यार आगे सड़क भी जा रही है। हम लोग अभी वहाँ पे आ, कुछ यहाँ पे फार्मर्स वगैरह है ना, उनके घर वगैरह भी देख के आएंगे। और चलते हैं थोड़ा सा आगे। देख रहा है विनोद, आप लोग दो चीज़ नोटिस करो इस गाँव में। देखो मैं आप लोगों को बताता हूँ, एक तो गांव में इतना पक्का रोड है ना, क्या ज़बरदस्त रोड बना रखा है, वो भी खेतों के बीच से होते हुए। और दूसरा यहाँ पे जो खेतों के बीच में पगडंडियाँ बनी है ना, ये देखो मैंने आज तक मेरी लाइफ में कभी सीमेंटेड पगडंडियाँ नहीं देखी। ये देखो सीमेंटेड पगडंडियाँ बनी है ताकि पानी बाहर जाने का सवाल ही नहीं है। क्या ज़बरदस्त है यार, क्या ही कहूँ, यहाँ की जो वाइब्स है ना, सही बता रहा हूँ, मज़ा आ जाएगा। आप लोग कभी आओगे ना china की विलेज वगैरह, विलेज लाइफ वगैरह एक्सपीरियंस करोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। हालांकि अपने इंडिया में भी शायद नॉर्थ ईस्ट साइड में ऐसे घर वगैरह, ऐसे विलेज वगैरह मिल जाएंगे। मैं नॉर्थ ईस्ट साइड में कम गया हूँ, हाँ साउथ साइड में मिल जाएंगे मेरे हिसाब से, साउथ साइड में भी ऐसे मिल जाएंगे। दार्जिलिंग वगैरह में, हाँ दार्जिलिंग वगैरह में सेम टाइप का शायद आप लोगों को सीनिक व्यू देखने को मिल जाएगा। तो बताओ कैसा है, कमेंट करके बताओ, है ना ज़बरदस्त विलेज। आप लोगों की बहुत वो थी, मतलब ख्वाहिश थी कि मैं china की रूरल लाइफ दिखाऊं। ये देखो आप लोगों को आंटी दिख रही होगी, वो यहाँ के पेड़ पौधे में कुछ दवाई वगैरह पानी वगैरह दे रही है। और सामने भी बहुत सारे लोग देखो वो फार्मिंग करते हुए दिख जाएंगे। जूम में इतना क्लियर तो नहीं दिखेंगे, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको फार्मर्स काम करते हुए दिखाने की।
ये गांव में जो रोड बना है ना, <laughs> ये मेरे को बहुत ही प्यारा लग रहा है, पता नहीं क्यों। मैंने एक ट्रेन का वीडियो बनाया था, उसमें क्या है कि ज़्यादातर माउंटेन्स ही माउंटेन्स दिख रहे थे। काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई यहाँ पे माउंटेन्स ही माउंटेन्स हैं, तो ये लोग फार्मिंग वगैरह कहाँ करते हैं। तो ये फार्मिंग वगैरह माउंटेन्स में भी फार्मिंग होती है। अभी आप लोगों को दिखाया ना ये कैसे सीमेंटेड वो पगडंडी बना के और कैसे पानी को रोकते हैं और कैसे अपना खेत तैयार कर लेते हैं, उसमें राइस वगैरह, धान की खेती वगैरह, गेहूँ की खेती वगैरह ये लोग करते हैं। तो माउंटेन्स में भी ये लोग खेत बना के पानी को रोक के और अच्छी खासी खेती कर लेते हैं। अब आप लोग देख लो, ये जैसे माउंटेन है, आसपास पूरा ही माउंटेन मिलेगा, लेकिन ये पूरा खेत तैयार कर लिया, ठीक है। वहाँ पे एक सीमेंटेड पगडंडी लगा दी, फिर उससे नीचे एक और खेत तैयार कर लिया, फिर वहाँ पे सीमेंटेड पगडंडी लगा दी, वो मतलब सीमेंट का वो जो वो दीवार लगा दी, तो उससे ना पानी रुक जाता है। ये देखो रोड के बगल बगल में ना ये वाला अच्छा बना रखा है इन लोगों ने। यहाँ से हम लोग कर सकते हैं इनके खेतों में एंट्री। ये सामने है जो फार्मर्स के घर वगैरह मिल जाएंगे आपको। ये जो माउंटेन्स में दिख रहे हैं ना, ये सारे के सारे फार्मर्स के घर हैं। ये कुछ लोकल लोग हैं शायद। अभी चलते हैं देखिए वहाँ पे कोई घर वगैरह देखते हैं, आप लोगों को घर वगैरह दिखाता हूँ यहाँ के। धीरज, मज़ा आ रहा है?
बहुत मजा आ रहा है, सही बता रहा हूँ, बहुत मजा आ रहा है।
मैं नीचे आ गया हूँ अब। यहाँ पे ऐसी ना सीमेंटेड पगडंडियाँ बना रखी है इन लोगों ने। और ये देखो यहाँ पे पानी वगैरह स्टोर करके रखे हैं। और ये देखो सीढ़ियाँ वगैरह बना रखी है एक खेत से दूसरे खेत में जाने के लिए। काफ़ी वेल मेंटेन कर रखा है खेतों को भी, बहुत ज़बरदस्त तरीके से मेंटेन कर रखा है। ये हम लोग आ गए यहाँ के किसी फार्मर के घर के पास। यह माउंटेन्स में खेतों के बीच और बीच में एक फार्मर का घर। नहीं आओ, वो यहाँ का कोई फार्मर लगता है मेरे को, ऐसे लग रहा है शायद उसी का घर होगा। ये जो सामने घर दिख रहा है ना, ये उसी का घर होगा। यहाँ पे देखो मुर्गियाँ वगैरह भी इस भाई ने पाल रखी है। और यहाँ के टमाटर इतने पोलियो रखा है क्या भाई इन टमाटर को? ये क्या है? अरे ये वो है, हम इसको चौड़े की फली बोलते हैं यार, चौड़ा चौड़ाई की फली बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं इसको? देखो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। नहीं यार इतनी मोटी थोड़ी होती है भाई चौड़ाई की फली।
भाई चौड़ाई की फली यही है, देख इसको पड़ेगा ना, देख इसके अंदर।
देखो हम राजस्थान में तो ना इसको चौड़ाई की फली बोलते हैं, आप लोग बताओ। जो फार्मर्स के घर है ना, ऊपर से कुछ ऐसे बने हुए होते हैं। नहीं आओ, वो बच्चा है ना वहाँ पे हाई हेलो कर रहा है। अरे यार यहाँ पे बैठने का वगैरह, इसने सोफा वगैरह, गद्दा वगैरह सब डाल रखा है। देखो थोड़ा सा जूम करता हूँ, वो सामने मतलब सोफा वगैरह, खाना वाना बनाने का। और देखो पाइप भी आ रहा है, देखो पानी भी आ रहा है इसमें। नीचे जाने का रास्ता नहीं है यहाँ से, पानी वगैरह सब फैसिलिटी। वो बिल्ली देखो, बिल्ली भी है। और ये बैठने के लिए चेयर टाइप का मतलब इन लोगों ने बना रखा है। अच्छा है यार, छोटा सा छोटा सा घर है। और ये जो पानी इन्होंने स्टोर कर रखा है ना, ये बारिश में ऊपर से पहाड़ों से आता है मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं श्योर नहीं हूँ। लेकिन देखो यहाँ पे दो मतलब बीच में एक हल्की सी पगडंडी बना के इन्होंने दो खेत बना रखे हैं। एक खेत वो हो गया उधर और एक खेत ये हो गया इधर। ये हल्की सी पगडंडी बना रखी है, ये वाली पगडंडी काफ़ी बड़ी है।
बेल ऊपर चढ़ा रहा है अंकल।
यहाँ पे अंगूर लगा रखे हैं, ये छोटा सा अनार का पेड़ भी लगा रखा है अंकल ने। ये पगडंडी उधर से चलती चलती पगडंडी आ रही है, इस घर तक आ रही है। अभी घर ना बंद है, कोई अंदर मिला नहीं, वरना मैं इस घर को घूमता। अंदर कोई होता तो जाता, वैसे तो घर तो खुला ही, लेकिन अंदर मैंने टक टक किया, को, कोई बाहर नहीं आया। तो यहाँ पे भी देखो ऐसे नॉर्मल फार्मर्स के घर मिल जाएंगे। आप लोग सोचो कि china में बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स या ऐसा ही कुछ मिलेगा, यहाँ पे ऐसे फार्मिंग वगैरह, ऐसे फार्मर्स वगैरह घर वगैरह भी मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि सभी लोग अमीर हैं, ठीक है, यहाँ भी काफ़ी लोग गरीब भी हैं। आज भी बहुत सारे चाइनीज़ मतलब जो रूरल एरियाज में है या एक्सट्रीम जो रूरल एरियाज है वहाँ पे काफ़ी सारे आपको पुअर लोग भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देखो गोबर वगैरह कूड़ा करकट डाल रखा है इन लोगों ने घर के आगे, किस तरीके से इन लोगों ने डिजाइन किया हुआ है। और यहाँ से नीचे उतरने का इन लोगों ने बहुत ही अच्छे से, यह है लौकी की बेल, यह है मकई के भुट्टे और यह है जवार।
फक दुबक गए साले, अब दिख नहीं रहे भाई साहब।
और जो मैंने आप लोगों को बताया था ना, इस गांव में टोटल जो घर है ना वो एक हज़ार के लगभग है। ये पूरा का पूरा सामने गांव दिख रहा है, इस गांव में लगभग एक हज़ार के लगभग घर मिल जाएंगे आप लोगों को। वो देखो सामने माउंटेन्स के ऊपर भी घर बने हुए हैं, ये विलेज है ना वहाँ माउंटेन्स तक पहुंचा हुआ है ऊपर तक। और गाइज आप लोगों की फरमाइश में मैंने आप लोगों को दिखाया है कि रूरल लाइफ, फार्मिंग वगैरह और यहाँ के खेत वगैरह, माउंटेन्स वगैरह। यदि मजा आ रहा हो ना तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। ये देखो यहाँ पे महिला है जो यहाँ पे फार्मिंग कर रही है, शायद कुछ पत्ते वगैरह तोड़ रही है। यहाँ पे मैं जो भी चाउमीन वगैरह खाता हूँ ना उसमें पत्ते वगैरह जरूर देखने को मिलेंगे हमें। घर देख रहा हूँ मेरा यार, मैं भी फार्मिंग करूंगा यहाँ पे।
<laughs> घर यहाँ पे फार्मिंग करेगा तू है, तेरे को यहीं पे छोड़ जाता हूँ मैं।
यहाँ पे जो भी फार्मर बाहर फार्मिंग करने जाता है वो अपने घर में ताला वाला लगा जाता है, क्योंकि यार यहाँ पे बहुत सारे लोग घूमते रहते हैं, लोकल लोग भी इधर आ जाते हैं कभी कभार। ये ज़्यादातर पत्ता गोभी देखो कैसे सड़ गई है भाई, ये बिल्कुल सड़ गई, इसको तोड़ा ही नहीं लोगों ने, पक पका के और ये सड़ गई सारी की सारी। ये वाली फिर भी ठीक ठाक लग रही है, वो भी ठीक ठाक लग रही है, और बाकी मैक्सिमम है ना जो सड़ गई यहाँ पे।
उधर सड़ गए।
तो अब बताओ आप लोगों को गांव की लाइफ का वीडियो कैसा लग रहा है, यहाँ की फार्मिंग वगैरह कैसी लग रही है आप लोगों को? अच्छा लग रहा हो तो अभी सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करके जाना। निहाओ, ये देखो भाई यहाँ पे ये लेडीज वगैरह यहाँ पे खेती वगैरह कर रही है। लैंग्वेज तो कुछ आती नहीं है, ट्रांसलेटर यहाँ पे यूज़ कर नहीं सकते ताकि इन लोगों से कन्वर्सेशन करे। निहाओ, देखो धान की खेती में से ये जो कूड़ा करकट है ना उसको बाहर निकाल रही है लेडीज। ये देखो यहाँ पे फेंकती जा रही है, अब बाद में उठा लेंगी। ये जो सीमेंटेड पगडंडी है ना, ये बंदा यहाँ पे सीमेंटेड पगडंडी बना रहा है। निहाओ, ये देखो यहाँ पे सीमेंटेड पगडंडी बन रही है, तैयार हो रही है भाई सीमेंटेड पगडंडी। यहाँ पे फार्मर्स लोग है ना, आपको मैक्सिमम फार्मर्स ऐसी टोपी पहने हुए मिलेंगे, क्योंकि धूप से बचने के लिए चारों तरफ से कवर कर लेती है, आप लोगों को धूप लगने के बिल्कुल भी चांसेस नहीं होते हैं। ये देखो ये इसको ऐसे पहन लेंगे और ये यहाँ से गले में लटका रहेगा, तो ये निकल मतलब बाहर निकल के भी नहीं जाएगी। आप लोग इसको टाइट भी कर सकते हो अपने सुविधा के अकॉर्डिंग। तो ये वाला सिस्टम ना मुझे बहुत अच्छा लगा इनका यार। <laughs> हम लोग अभी गांव में नीचे आ गए हैं और ये नीचे देखो इन्होंने भैंस का स्टेचू लगा रखा है, कितना बड़ा यार। <laughs> चलो। तो फाइनली हम लोग पूरा जो गांव वगैरह, माउंटेन्स वगैरह, जो यहाँ के फील्ड वगैरह थे ना, फार्मर्स को विजिट कर कर आके, और अब हम लोग आ गए नीचे। यहाँ पे एक है रिवर, और ये रिवर क्रॉस करने के लिए इन लोगों ने देखो ये ब्रिज भी बना रखा है यहाँ पे। यहाँ पे हॉर्स वगैरह मिल जाएंगे। यहाँ पे शायद ये माउंटेन्स में लेके जाते हैं, इन हॉर्स वगैरह को माउंटेन्स में लेके जाते हैं। फिशिंग वगैरह कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं। बच्चे हैं यहाँ के, लोकल बच्चे हैं, वो देखो उधर वगैरह, वो कुछ शायद धो धा रहे हैं, कपड़े वगैरह धो रहे हैं, शूज वगैरह धो रहे हैं, जो भी है कुछ ना कुछ किए जा रहे हैं सब अपना अपना। लेकिन ये ब्रिज बना रखा है इन लोगों ने। गाइस देखो रिवर क्रॉस करने के लिए ब्रिज बना रखा है। हेलो, वो देखो आए लोग कर रहे हैं सारे के सारे। ये इधर भी कुछ लोग हैं ना, इनमें गाड़ रहे हैं यार, ये पानी को रोक रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं। देखो वहाँ पे ना सरिये वगैरह गाड़ रहे हैं ये लोग, पता नहीं क्या कर रहे हैं, अभी चल के देखते हैं। देखिए वहाँ पे क्या ही खूबसूरत विलेज है ये। यहाँ पे देखो ये बच्चे क्या कर रहे हैं, ये देखो छोटे छोटे बच्चों। Hello, what's your name? Name name, how are you, what are you doing? <laughs> ये देखो छोटे छोटे बच्चे ना पानी में खेल रहे हैं यार। ये मैं पहले सोच रहा था ये कुछ कपड़े वपड़े धो रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, लेकिन ये खेल रहे हैं। यहाँ के, यहाँ पे आने के बाद मुझे मालूम चला कि ये बस खेल रहे हैं थोड़ा सा। Hello, how are you?
啊，那个合个影，合个影。
ये देखो यहाँ पे एक तो फोटो वगैरह जरूर लेंगे आपके साथ में, आप जहाँ पे जाओगे वहाँ पे। ये पानी माउंटेन से आ रहा है, और शायद जो फार्मिंग करने के बाद जो पानी बचता है ना, उस पानी के लिए इन लोगों ने यहाँ से रिवर वगैरह निकाल रखी है। वहाँ पे देखो, वहाँ पे पुल वगैरह, ब्रिज वगैरह बना रखा है। लेकिन गाइस इस गांव का घूमने का आज जो एक्सपीरियंस रहा ना, एक नंबर जबरदस्त एक्सपीरियंस रहा। अरे भाई बहुत ठंडा पानी है यार, जबरदस्त ठंडा पानी है।
ठंडा पानी है ये बहुत ज्यादा।
इधर चल के देखते हैं। देखिए यार ये लोग सरिये गाड़ रहे हैं यहाँ पे, लोहे की रोड गाड़ रहे हैं। आखिरकार ये लोग लोहे की रोड क्यों गाड़ रहे हैं? अच्छा फिशिंग वगैरह करने के लिए। देखो गाइस यहाँ पे नेट वगैरह ये लोग बना रखे हैं, शायद यहाँ पे फिशिंग करेंगे, फिश वगैरह होती होगी। ये लोहे के सरे गाड़ रहे हैं, इनमें नेट फंसाएंगे। यहाँ से एक बार आप लोगों को पूरे गांव का और व्यू दिखा देता हूँ। देखो यहाँ से घर वगैरह स्टार्ट होते हैं, ये इनके फार्म फील्ड वगैरह है। और ये देखो जो सनसेट का व्यू है ना अभी अभी हम लोग इस नदी से आए थे ना, जब पानी एकदम ठंडा था, और बाहर जैसे ही बाहर निकले ना, हमारे पैर इतने गर्म हो गए, पता नहीं कैसे, बीच अंदर ठंडा पानी था और बाहर निकलते हमारे पैर एकदम गर्म हो गए। हम लोग अभी उधर से चले चले आ रहे हैं, तो हमने सोचा एक बार पानी कहाँ से आ रहा है वो भी देख ही लेते हैं। ये इधर माउंटेन से पानी वगैरह आ रहा है, यहाँ पे घर वगैरह बने हुए हैं थोड़े से। आगे जो माउंटेन है ना, उधर भी काफ़ी सारे घर वगैरह देखने को मिल जाएंगे वैसे तो, लेकिन यहाँ पे है ना जो ये गांव का एंड हो जाता है, आगे कुछ एक एक आध घर मिलेंगे बस। तो गाइज ये था china के गांव का वीडियो, यहाँ के फार्मिंग का वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको china का गांव दिखाया, यहाँ के खेत वगैरह दिखाए और भी लोकल लोगों की लाइफ स्टाइल दिखाई। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी कि मैं china के जो रूरल एरियाज है ना, यहाँ के गांव वगैरह है, यहाँ के जो फार्मर है उनको विजिट करूँ।
तो आप लोगों की फरमाइश पे मैंने यहाँ के गांव वगैरह, रूरल एरिया वगैरह दिखाया है। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए, और वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं बहुत जल्दी फिर किसी एक नए china के वीडियो में। Till then bye bye, take care.